मुई केंद्री रेल मंत्री अश्विनी वैशनव जैपुर दौरे पर हैं गांधी नगर रेलवे स्टेशन का रेल मंत्री अश्विनी वैशनव ने जायजा लिया है गांधी नगर रेलवे स्टेशन के पुनर निर्मान कारियों का जायजा लेने के लिए अश्विनी वैशनव पहुंचे दोनों प्लैटफॉर्म्स को जोडते हुए लाइनों के उपर छत बनाई गई है रेल रक्षक का भी रेल मंत्री अश्विनी वैशनव ने अवलोकन किया है रेल मंत्री अश्विनी वैशनव ने मश्दूर के साथ आत्मियता भी दिखाई अश्विनी वैशनव ने मश्दूरों के साथ सेल्फी ली रेल मंत्री से मिलने के बाद मज़दूरों के जो चहरे हैं उन पर मुस्कुराहट भी देखने को मिली तो गांधी नगर रेलवे स्टेशन पर विकास कार्यों का जायजा लेने पहुचे के इंद्रे मंत्री साथियों नमस्कार आप जैपूर गांधी नगर स्टेशन का री डेवलोप्मेंट का जो ये प्रोजेक्ट देख रहे हो ये अभी तक बने जितने भी स्टेशन्स हैं उन स्टेशन्स में देशबर में आपको पताए कि 1324 स्टेशन का री कंस्ट्रक्शन चल रहा है और विश्व की सबसे बड़ी स्टेशन री डेवलोप्मेंट परियोजना आज प्रदानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के मार्क दर्शन में भारत में चल रही है उसमें ये गांदी नगर इस्टेशन जो चदानमंत्री जी ने हमेशा कहा कि इस्टेशन शेहर के दोनों हिस्सों को जोड़ने वाला बनना जाई है तो जोड़ने का जो मात्यब है वो है ये रूफ प्लाजा रूफ प्लाजा इस्टेशन के दोनों साइट को जोड़ने के हिसाब से बनी है और बहुत बड़ा एरिया इस्टेशन के उपर डवलप होता इससे हैं यह जो रूफ प्लाजा है इसमें इंजिनरिंग की भी बहुत बड़ी मिसाल है इतने बड़े 40 मिटर के गडर को तीन सेग्मेंट में इतने बड़े गडर को लाँच करना अपने आप में एक बहुत बड़ी एंजिनरिंग केपेबिलिटी है तो मैं नॉर्थ वेस्टन रेलवे के जनरल मैनेजर साब और आपकी पूरी टीम को सदवात देना चाहूँगा कि आपने इतने कॉंप्लेक्स काम को इतना सहचता से इतने अच्छे तरीके सेखिए